ज़्यादातर जो मोटिवेशन है वो यही तो है कि हाँ तू पैसा कमा सकता है, तू पीछे मत हट, तू पैसा कमा सकता है, या कह दीजिए कि पंप मारना, जिधर जाकर के उसे कुछ मिलना ही नहीं है। मी टाइम वगैरह ये सब जो बातें कही जाती हैं ये बहुत उथली बातें हैं, इनमें कोई दम नहीं है, ऐसे ही है। आप ये समझ ही नहीं रहे ना कि जब आपको लग रहा है कि आप अपनी मर्जी का काम कर रहे हो, ठीक उस वक्त भी आप वही काम कर रहे हो जो करने के लिए संसार ने आपको कंडीशन कर दिया है, तो मी टाइम कैसे हो गया? आप देखते हैं ना कि जो लोग साथ साथ रहते हैं वो आपस में कितनी हिंसा करते हैं। अभी हाल में ही इतने मामले सामने आ रहे हैं जहाँ पर साथ रहने वाले लोगों ने एक दूसरे की गर्दन काट दी, शरीर काट दिए। ये बात क्या है? बात यही है कि वो जो रिश्ता बना ही था आपस में, वो रिश्ता बना ही गलत बुनियाद पर था।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Speaking Tree का खास शो Connect With अंतःकरण। मैं हूं आपके साथ इला गोस्वामी और आज के इस एपिसोड में हमारे साथ बहुत ही खास मेहमान जुड़े हैं। स्वागत करना चाहूँगी आचार्य प्रशांत का। बहुत बहुत स्वागत है सर।
नमस्ते
आप किसी परिचय का मोहताज नहीं है। कई सारे यूट्यूब पर हर प्लेटफॉर्म पे स्पिरिचुअल वीडियोस में आपने इन्हें देखा होगा। काफ़ी अच्छी बातें करते हैं और आपकी खासियत यह है कि आप बेहद तार्किक और बहुत ही ज़्यादा टू the point बोलते हैं सर। तो सर बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी।
हम अपनी चर्चा शुरू करें उससे पहले एक सवाल जो मेरे दिमाग में घूम रहा था, और सिर्फ दिमाग में ही नहीं, जब मैं आप पर रिसर्च कर रही थी तो एक कीवर्ड मुझे मिला, Acharya Prashant Wife. तो ये काफ़ी लॉन्ग टेल कीवर्ड था और बहुत लोगों द्वारा सर्च किया गया था। तो मैं ये जानना चाहती हूँ, आपने आईआईटी से पढ़ाई की है, उसके बाद आप आईआईएम गए हैं, यूपीएससी की परीक्षा भी आपने निकाली है, कई लोग मिले होंगे आपको। तो क्या कारण था कि आप अभी तक अनमैरिड हैं? आपने क्यों ये डिसीजन लिया? क्या अध्यात्म की वजह से ऐसा हुआ या कुछ और इसके पीछे कारण है?
देखिए, जिस वजह से लोग ये खूब सर्च करते हैं Acharya Prashant Wife या Acharya Prashant Marriage, वो वजह ही बता देती है कि मैंने विवाह क्यों नहीं किया। क्योंकि हमारे भीतर जो एक बहुत पुराना सा <laughs> जंगल बसा हुआ है, वो जंगल पूरी ज़िंदगी में सबसे ऊपर इसी चीज़ को रखता है कि कोई विपरीत लिंगी मिल जाए, और <clears throat> दो चीज़ें होती हैं बस उसकी, जो हमारे भीतर पुराना बंदर या पुराना जानवर या जंगल है। हाँ, रामकृष्ण कहा करते थे कंचन कामिनी, कि पैसा और सेक्स। तो उसी वजह से लोग, <clears throat> कोई भी हो व्यक्ति, किसी भी क्षेत्र का व्यक्ति हो, वो उसके व्यक्तिगत जीवन में ही ज़्यादा रुचि रखते हैं। और व्यक्तिगत जीवन में रुचि रखने से मतलब ही यही होता है, ये पता करना कि भाई शादी करी नहीं करी, शादी नहीं करी तो किन के साथ उठे बैठे, संबंध किन से बनाए, प्रेम करा तो किससे करा, यही सब चीज़ें। तो इसी वजह से हर आदमी, हमें पता नहीं होता ये बात, लेकिन इसी वजह से हर आदमी भागता है उन्हीं सामान्य सामाजिक इंस्टीट्यूशंस जैसे मैरिज की ओर। और <clears throat> जब मेरे बारे में जांच पड़ताल करनी होती है तो उसमें भी सबसे पहले यही खोजता है कि इनकी पत्नी का नाम क्या है। तो इसी चीज़ से तो बचना था ना। एक ही ज़िंदगी मिली है, अब उसको या तो जो भीतरी पशु है उसका गुलाम बना दूं, पुरानी दैहिक पशुता को अभिव्यक्ति देने का माध्यम बना दूं जीवन को, या तो ये कर सकते हो, या कुछ और कर सकते हो ज़िंदगी के साथ, अगर समझ पा रहे हो कि इंसान पैदा क्यों होता है, जीवन का सार्थक उद्देश्य क्या होता है। तो मुझे काफ़ी पहले से ऐसा लगने लगा था कि अपने लिए एक छोटा सा दायरा बना लेना कि ये मेरा घर है, ये मेरा घोंसला है और यही लोग मेरी ज़िंदगी हैं। पत्नी हो जाए, बच्चे हो जाएं, और फिर उन्हीं को समर्पित हो जाओ, उन्हीं की सेवा देखभाल
रैट रेस में नहीं फंसना।
हाँ में लगे रहो। उसमें रेस भी नहीं होती है, वो आपकी ज़िंदगी बन जाती है चीज़। रेस में आप कम से कम दूसरों की ओर देख रहे होते हैं, तो वो चीज़ रेस वगैरह करियर इत्यादि के लिए ज़्यादा ठीक है, उपयुक्त करना उसको। ये चीज़ तो आपकी पूरे तरीके से जीवन ही बन जाता है ना कि आप समर्पित ही इसी के लिए हो। आप अपना सामाजिक जीवन भी इसलिए जीते हो कि आप समाज में कुछ हासिल कर सको और जो समाज में हासिल करो उसको ले जाके घर में रख दो।
तो जीवन अगर समर्पित होना भी है तो थोड़ा किसी बड़े काम को हो। अगर लोगों का ही ख्याल रखना है तो क्यों ना हज़ारों लाखों करोड़ों अरबों का ख्याल रखें। और जब मैं कहूँ लोग तो उसमें फिर सिर्फ मनुष्य ही क्यों आए? हाँ, इतने जीव जंतु हैं जो मनुष्यों से बहुत ज़्यादा ख़राब हालत में हैं, विलुप्त हो रहे हैं, उनका ख्याल क्यों ना रखा जाए। तो ये आपको चुनाव करना होता है कि आप एक छोटे से दायरे में, एक छोटे से घोंसले में बंध जाना चाहते हो या जीवन को एक विस्तृत व्यापक अर्थ देना चाहते हो। तो मैंने एक चुनाव करा था, वो मुझे स्पष्ट होता गया समय बीतने के साथ ही, और ठीक ही रहा है सब कुछ। मैं अभी अपना सारा समय, अपनी ऊर्जा अपने काम को दे पाता हूँ। सारा कहना तो फिर एब्सोल्यूट हो जाता है, मान लीजिए 90-95% भी। अगर मैंने अपने ऊपर अन्य तरीके के दायित्व या बंधन स्वीकार कर लिए होते तो जो मैं काम कर रहा हूँ ये मैं काम बिल्कुल नहीं कर सकता था। और ये बात तो हो गई शारीरिक तल की, जिसे मैंने कहा कि हम भागते ही हैं बचपन से इन्हीं दोनों चीज़ों की ओर, एक विपरीत लिंगी और एक पैसा। फिर सामाजिक तल पर आइए तो देखिए, आप किससे मित्रता रख रहे हैं, आप किससे संबंध बना रहे हैं। मुझे ऐसा बहुत प्रतीत होता था, बड़े दृढ़ता से मेरा इसमें विश्वास उठता था कि ये बातें बिल्कुल निजी होनी चाहिए, एकदम निजी।
बिल्कुल जी।
इस बात को <clears throat> आप एक कानूनी जामा पहनाएं, इस चीज़ के लिए आप सामाजिक स्वीकृति लेने जाएं, और तो ये मुझे और ये मुझे बात बिल्कुल जमी नहीं। उसमें आप फिर धर्म के आगे भी खड़े हो जाएं कि वैधता दे दो। तो दो लोग हैं, उनमें आपस में अगर कुछ संबंध रहना है तो उसमें पुरोहित का क्या काम, उसमें कोर्ट का क्या काम, और उसमें बहुत सारे लोगों को इकट्ठा करना माने समाज को प्रदर्शित करने का क्या काम। तो वो चीज़ भी थी। तो आंतरिक तौर पर ये बात कि क्या मैं अपने पास एक महिला को, एक विपरीत लिंगी को बांध करके रख लूँ क्योंकि मेरी कुछ दैहिक मांग है, ये बात मुझे अन्यायपूर्ण लगी।
ये थिंकिंग कैसे डेवलप हुई आपकी? मतलब क्या ये जब शुरुआत से, जब आप 11th 12th में थे या जब आप धीरे धीरे जब IIT गए, IIM गए, लोगों से मिले, कैसे डेवलप हुई या माइंडसेट कैसे आया आपके पास?
कि आज़ादी और न्याय, ये दो चीज़ें मुझे बहुत प्यारे रहे बचपन से ही। तो किसी को बंधा हुआ देखूं तो मुझे बुरा लगता था और कहीं पर नाइंसाफ़ी देखूं तो आंसू ही आ जाते थे। अब इसी समाज का हूँ, इसी दुनिया में हूँ, तो यहाँ देख रहा हूँ कि लोगों के रिश्ते नाते कैसे होते हैं, लोग कैसे संबंध बनाते हैं, एक आम घर में पति पत्नी का हिसाब कैसे चलता है, तो वो सब दिख रहा था ना। जब वो दिख रहा होता है तो उसी से बात समझ में आने लग जाती है कि मुझे भी इन सब में भागीदार बनना है या नहीं बनना है। और लोग खुद विकसित नहीं होते, वो बच्चे पैदा कर लेते हैं और फिर उन बच्चों के साथ वो जाने अनजाने कई तरह का दुर्व्यवहार और अन्याय करते हैं। तो ये सब तो मैं लगातार देख ही रहा था। तो ये जो पूरी व्यवस्था ही है, ये व्यवस्था दिखता था कि ठीक नहीं है, और जो चीज़ ठीक नहीं है आप भी उसमें सम्मिलित हो जाएं, तो ये बात तो फिर बड़े पाखंड की हो गई ना कि एक और तो आप कह रहे हो और आप देख भी पा रहे हो स्पष्टता से, बस कहने की बात नहीं है, आपको वास्तव में दिख रहा है कि यहाँ ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो ठीक नहीं है, जिनके कारण इंसान बहुत दुख दर्द झेल रहा है। आप वो सब जानते समझते भी उसमें प्रतिभागिता करो तो आप कैसे अपने आप को मुंह दिखाओगे? तो अपने जीवन में तो उन चीज़ों को नहीं ही आने देना है जो पता है कि गलत है, अन्यायपूर्ण है, पाशविक हैं, हमारी बेहोशी से उठती हैं। और साथ ही साथ दुनिया को भी कुछ बातें समझानी है। तो इन्हीं चीज़ों को मद्देनज़र रख के मैंने फिर अपना काम शुरू करा।
सर, आज का जो हमारा विषय है वो है the benefits of being alone, यानी कि अकेले आप रहते हैं तो उसके क्या फ़ायदे हैं। एक कई जगह रिसर्च हुई है, इस पर शोध हुआ है कि जब अकेला व्यक्ति रहता है, अलोन टाइम जब लेता है, तो उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है, बजाय इसके कि जब वो ग्रुप में रहकर काम कर रहा है, ये बहुत सारे लोगों से घिरा है। शायद इसके पीछे अगर हम आध्यात्मिक कारण देखें तो वो ये भी है कि इनर सेल्फ से आप तभी मिल पाते हो जब आप एटलीस्ट अकेले कुछ देर के लिए तो रहो। तो आपका मैं इसमें मत जानना चाहती हूँ कि क्या क्या बेनिफिट्स हैं अकेले रहने के।
देखिए, अकेलापन वहीं ठीक है जहाँ जहाँ अकेलापन हो सकता है। आपके अंतःस्थल में एक अकेलापन रहे, ये चीज़ न सिर्फ संभव है बल्कि आवश्यक भी है। और सामाजिक तल पर तो अकेलापन संभव है ही नहीं। आप ऐसे समझिए कि मैं यहाँ बैठा हुआ हूँ, आपसे चर्चा हो रही है और ये सब लोग बैठे हुए हैं, सुन रहे हैं और रिकॉर्डिंग क्रू से हैं। तो अगर शारीरिक दृष्टि से देखें, बाहर बाहर देखें, तो यहाँ मैं तो नहीं हूँ अकेला, यहाँ कोई भी नहीं है अकेला, ना हम अकेले हो सकते हैं। थोड़ी देर के लिए हो सकते हैं अकेले, पर आप अकेले हो भी जाएं तो लोग नहीं होंगे तो चीज़ें होंगी। आप सब लोग यहाँ से चले जाएं तो भी ये यहाँ कुर्सी तो रखी होगी ना, तो विषय तो मन को तब भी मिल जाएगा कुछ ना कुछ सोचने के लिए। तो वास्तविक अकेलापन आंतरिक होता है, माने कि आप सब लोग यहाँ बैठे भी हुए हैं, मैं आपसे बातचीत भी कर रहा हूँ, मैं तब भी अकेला रहा हूँ। भीतर एक बिंदु रहे जो इतना अपने आप में आनंदित है और परिपूर्ण है कि उसे किसी के साथ की, किसी की संगत की कोई ज़रूरत नहीं है। ये होता है स्वस्थ अकेलापन, जहाँ आप दुनिया में हिलमिल रहे हो, उठ बैठ रहे हो, लेकिन उसके बाद भी भीतर आप अस्पर्शित हो। तो आत्मा को लेके वेदांत एक बड़ा सुंदर शब्द देता है, असंग। तो आत्मा असंग है, हा? वो न किसी की संगति करती है, न उसे किसी की संगति चाहिए। वो संगति किसी की कर ही नहीं सकती क्योंकि अद्वैत है, दूसरा तो कुछ वहाँ है नहीं, तो किसकी संगति करेगी।
है।
तो मात्र वहीं पर अकेलापन शोभा देता है और वहाँ अकेलापन ज़रूर होना चाहिए। वहाँ पर अकेले होने का मतलब होता है कि वहाँ आप पूरे हो। अकेला माने पूरा, अकेला माने वो नहीं जो दूसरे की तलाश में है। एक अकेलापन होता है जिसमें आप चाह रहे हो कि 5-7 और मिल जाएं, पर मिल नहीं रहे, इसलिए विवशता में अकेले हो। एक अकेलापन ये होता है। आत्मा का अकेलापन होता है कि आप विवशता में नहीं, आनंद में अकेले हो। आप अपनी कंप्लीटनेस, अपनी परिपूर्णता में आप अकेले हो और उस अकेलेपन में कोई आपको इच्छा दरकार नहीं है कि 5-7 लोग आपको मिलें। भीतर से जब आप पूर्ण होते हो और तब आप बाहर अपने संबंधों में प्रेम पूर्ण हो सकते हो। भीतर यदि पूर्ण तो बाहर प्रेमपूर्ण, नहीं तो बाहर आप फिर जो भी संबंध बनाते हो वो आपके भीतरी अधूरेपन और खोखलेपन से उठते हैं, क्योंकि आपको लग रहा होता है लगातार कि अरे मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा, कोई मिल जाए यहाँ पकड़ लूँ, ऐसे दबा लूँ।
तो आप फिर शोषण करने के लिए दूसरों से रिश्ता बनाते हो। और जो व्यक्ति आंतरिक अकेलेपन को नहीं जानता वो बाहर जब भी रिश्ते बनाएगा तो दूसरे को नोचने खसोटने के लिए, दूसरे से कुछ हासिल कर लेने के लिए, दूसरे पर चढ़ बैठने के लिए ही बनाएगा कि लूट लूँ, कुछ कर लूँ, क्योंकि भीतर लगातार एक खोखलापन सा बना हुआ है और वो बहुत दर्द दे रहा है और व्यक्ति जानता नहीं कि उसको भरना कैसे है। तो व्यक्ति कहता है दुनिया से ही कुछ उठा करके उसको भर दूँ। तो फिर हम स्त्री पुरुष से उसको भर लेना चाहते हैं, रुपए पैसे से या सूचनाओं से, ज्ञान से, मनोरंजन से उसको भर लेना चाहते हैं, प्रसिद्धि से उसको भर लेना चाहते हैं। नहीं, भीतर अकेलापन होना चाहिए और बाहर जैसी स्थितियां हो वैसा आचरण। कई बार आपको मेले में भी होना पड़ सकता है बाहर, और कई बार आपको अकेले में होना पड़ सकता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप भीड़ में हो आप तो भी सहज रहें, और आप जंगल में हो आप तो भी सहज रहें। तो बाहर की बात तो <clears throat> कुछ हद तक संयोगिक होती है और कोई पूरे तरीके से नियंत्रण नहीं कर सकता कि उसका बाहरी जीवन कैसा चलेगा। बाहरी जीवन जैसा भी चल रहा हो, भीतर पूर्णता होनी चाहिए। उस पूर्णता को कैवल्य बोलते हैं। केवल मैं, केवल मैं, दूसरा और कोई नहीं। समाज भीतर नहीं घुस आया है, शरीर भी भीतर नहीं घुस आया है। भीतर एक बिंदु है जो समाज से और शरीर से दोनों से अनछुआ है। वहां केवल मैं हूं, अहमेव ही केवलम, मात्र मैं हूं। बाहर पूरी दुनिया की संगत करेंगे क्योंकि भाई समाज है एक, हाँ, और रहना पड़ेगा, मजबूरी की बात नहीं, वो हमारे हर्ष की बात है।
रहना पड़ेगा।
तो बाहर एक समाज है, बाहर पूरा ये जगत है, लोग नहीं भी हों तो और चीज़ें हैं। बाहर संगति तो आपको करनी ही पड़ेगी। आप जंगल चले जाइए, वहाँ भी पेड़ पौधे पशु तो हैं ही ना, संगति तो आपको करनी ही पड़ेगी। आप गुफा में चले जाइए, कोई नहीं है वहाँ पर, गुफा तो है ना, तो संगति तो आपको करनी ही पड़ेगी। बाहर जैसी स्थिति होगी देखा जाएगा, जिसकी आवश्यक होगा उसकी संगति कर लेंगे। जीवन के प्रवाह को कोई पूर्वानुमानित नहीं कर सकता।
बिल्कुल।
हमारे कर्तव्य की, हमारे धर्म की धारा हमें जिधर को ले जाएगी उधर को बह लेंगे। भीतर लेकिन लगातार अस्पर्शित, अनछुए से रहेंगे। भीतर किसी को हक नहीं देंगे कि आकर के दाग धब्बा लगा दो। एक बिंदु रहेगा भीतर जिसको स्वयं हम भी नहीं छू सकते, तो दूसरे क्या छुएंगे।
क्या?
एक भीतर कुछ ऐसा रहेगा जिसे स्वयं हम भी नहीं जानते, तो दूसरे क्या जानेंगे। अगर भीतर वो चीज़ है तो ज़िंदगी में फिर मौज है, आनंद है। नहीं तो जीवन बड़ा गरीबी में गुजरता है, आंतरिक दरिद्रता रहती है।
हम्म।
बाहर रुपया हो, पैसा हो, साथ हो, संगत हो, बाहर कुछ भी हो, भीतर आदमी ऐसा ऐसा रहता है कि कुछ नहीं है, हाथ पसार रखे हैं। <laughs> और फिर ऐसा व्यक्ति दुनिया के लिए भी अच्छा नहीं होता। वो जिसको ही पाता है उसका ही उत्पीड़न करता है।
हम्म।
और चूंकि ज़्यादातर लोग हम में से भीतरी असंगतता जानते नहीं हैं, उसी का नतीजा है कि आज हमने पृथ्वी को इतना बर्बाद कर दिया है।
क्या? हम्म।
जंगल काट दिए, समुद्र ख़राब कर दिए, इतनी प्रजातियां पशुओं की, पक्षियों की हमने विलुप्त ही कर दी। प्रतिदिन हम उनको समाप्त कर रहे हैं। जो चीज़ मिलती है हम उसको बस भोगना चाहते हैं। ये जो भोग की और मनोरंजन की और सुख की लगातार मांग है हमारी, वो यही तो बता रही है ना कि भीतर बड़ी उदासी है, खोखलापन है, अधूरापन है, असंतुष्टि है, और वो बनी ही रहेगी जब तक आप भीतरी पूर्णता को नहीं स्वीकार करते।
हम्म। असंतुष्टि है।
मैंने ये नहीं कहा भीतरी पूर्णता को पाते, मैंने कहा भीतरी पूर्णता को स्वीकार करते।
हम्म। स्वीकार।
स्वीकार करिए कि भीतर किसी के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए, और बाहर आपको युद्ध करना है तो युद्ध करिए, गले लगना है तो गले लगिए, भीतर लेकिन बस मैं ही मैं हूँ।
हम्म। मैं एक्चुअली उसी बात पे आ रही थी कि आजकल एक टर्म बहुत फेमस है, मी टाइम। क्या कर रहे हैं, मैं मी टाइम ले रहा हूँ थोड़ा सा। तो जो आपकी बातों से मेरी अंडरस्टैंडिंग बनी वो ये है कि जी मी टाइम ये नहीं है कि आप दरवाजे बंद कर लो, दुनिया से कट जाओ, आप 4 घंटे पड़ोसियों से बात मत करो, अपनी वाइफ से बात मत करो, हस्बैंड से बात मत करो। मी टाइम का मतलब है कि आप अंदर से अकेले हो। शायद आप वही कहना चाह रहे हैं।
देखिए, मी टाइम वगैरह ये सब जो बातें कही जाती हैं ये बहुत उथली बातें हैं, इनमें कोई दम नहीं है, ऐसा ही है।
हम्म।
मी टाइम माने क्या कि मेरा अहंकार, हाँ, मुझे जिधर को ले जा रहा है मैं उधर को चला जाऊं।
हम्म। हम्म।
तो आम आदमी दो तरह के हिस्से करता है अपने समय के। कहता है एक हिस्सा वो जिसमें मैं दुनिया का गुलाम हूँ, मैं दुनिया का गुलाम हूँ, तो वो हो गया not me time, ठीक है, कि भाई बॉस ने मुझसे काम करा लिया कुछ तो मैं कहूँगा not me time, या घर वालों ने काम करा लिया या कोई और काम करना पड़ गया, कुछ और कर रहे हैं, तो मैं कह दूँगा ये तो not me time है, ये मेरा टाइम नहीं है।
हम्म। हम्म। <laughs>
और जिस समय मैं अपनी मर्ज़ी का काम कर रहा हूँ उसको मैं कह दूँगा मेरा मी टाइम है। आप ये समझ ही नहीं रहे ना कि जब आपको लग रहा है कि आप अपनी मर्ज़ी का काम कर रहे हो, ठीक उस वक्त भी आप वही काम कर रहे हो जो करने के लिए संसार ने आपको कंडीशन कर दिया है, तो मी टाइम कैसे हो गया?
हम्म।
<laughs> <laughs> भाई एक लड़का है, उसकी संगत ऐसी है कि उसको बता दिया गया है कि गेमिंग से बड़ा कुछ नहीं।
हम्म। बिल्कुल।
आप उसको मी टाइम देंगे, उसमें वो क्या करेगा?
खेलेगा।
गेम्स खेलेगा। Not me time वो क्या बोलेगा? जब पढ़ना पड़ता है तो not me time है, और जब मैं गेम्स खेलता हूँ तो वो मी टाइम है। लेकिन वो जो गेम खेल रहा है, वो गेम खेलने के लिए भी तो उसको संस्कारित किया गया है ना, माने कंडीशन किया गया है, तो मी टाइम कैसे हो गया?
कंडीशन क्या है।
ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि हम मी सेल्फ का अर्थ जानते नहीं हैं, तो हम अहंकार को ही आत्मा समझ लेते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम जो झूठा मैं है उसको ही असली मैं समझने लग जाते हैं। मी टाइम वगैरह से कुछ नहीं होता। आप जो भी कुछ कर रहे हैं, जिस भी चीज़ में आपका टाइम जा रहा है, आपको देखना होगा कि वहाँ वास्तव में चल क्या रहा है।
हम्म।
आपको पूछना पड़ेगा ये चक्कर क्या है, मुझे किसने बोल दिया ये करने को।
हम्म।
और जब ऐसा काम हो रहा है या ऐसी घटनाएं घट रही हैं या बाहर से ऐसा स्टिमुलस आ रहा है, ऐसा संयोग बन रहा है, तो जो ये मेरे भीतर से प्रतिक्रिया उठ रही है वो मेरी है भी या वो मेरे शरीर की प्रतिक्रिया है?
हम्म। या किसी। हम्म।
हाँ, मेरे हॉर्मोन्स की और विचारों की भीतरी जो केमिकल है उनकी प्रतिक्रिया है, या जो मुझे बता दिया गया है कि आप इस धर्म के हो इसलिए आपको ऐसी प्रतिक्रिया करनी होती है, ऐसे माहौल में ऐसी स्थिति में ऐसा काम करना होता है, या आप ऐसे समाज से हो, या आप लड़की हो तो आपको ऐसे करना है, लड़के हो तो आपको ऐसे करना है, बेटी हो तो ऐसे करना है, बाप हो तो ऐसे करना है, मैं वो सब कर रहा हूँ।
हम्म।
आप ये सब अगर देख पाओ तो आप थोड़ा सा अकेलेपन की ओर बढ़ रहे हो। और ये अकेलापन परिपूर्णता है, होलनेस है।
हम्म।
मैं लोनली होने वाले अकेलेपन की बात नहीं कर रहा, मैं टोटल होने वाले अकेलेपन की बात कर रहा हूँ। दो अलग अलग बहुत बातें हैं ना।
बिल्कुल।
एक होता है अकेले हैं क्योंकि मजबूर हैं, कोई मिला नहीं इसलिए अकेले हैं।
हम्म।
एक है कि अकेले हैं क्योंकि वो जो अकेलापन है वही सत्य है और उसी में आनंद है। और ये जो अकेलापन है, ये जो असली अकेलापन है, जो आनंद वाला अकेलापन है, ये हमें फिर शक्ति दे रहा है कि हम दूसरों के साथ भी स्वस्थ और सहज भाव से हो पाएं। ये जो दूसरा अकेलापन है, सिर्फ इसी में व्यक्ति दूसरों से प्रेमपूर्ण रिश्ते बना सकता है। जो अधूरेपन वाला अकेलापन है उसमें तो जैसे थोड़ी देर पहले भी कहा था, हम दूसरों से रिश्ते बड़े हिंसात्मक बनाते हैं। इसीलिए तो आप देखते हैं ना कि जो लोग साथ साथ रहते हैं वो आपस में कितनी हिंसा करते हैं। अभी हाल में ही इतने मामले सामने आ रहे हैं जहाँ पर साथ रहने वाले लोगों ने एक दूसरे की गर्दन काट दी, शरीर काट दिए।
हम्म। बिल्कुल।
कभी प्रेमी प्रेमिका हैं, कभी बाप बेटी हैं, कभी पति पत्नी हैं, और ये एक दूसरे को मार रहे हैं, काट रहे हैं।
हम्म।
ये बात क्या है?
हम्म।
बात यही है कि वो जो रिश्ता बना ही था आपस में, वो रिश्ता बना ही गलत बुनियाद पर था। आप भीतर से अधूरे थे, आप भीतर से बेहोश थे, और उसी अधूरेपन और बेहोशी में आपने जाकर के किसी को पकड़ लिया इस उम्मीद में कि ये व्यक्ति मेरा अधूरापन दूर कर देगा।
हम्म। हम्म।
वो व्यक्ति कभी आपका अधूरापन दूर कर ही नहीं सकता।
हम्म।
इसीलिए ये सब जो जोड़े वगैरह बनते हैं ये हमेशा असफल ही रहते हैं।
हम्म।
आप पूछ रही थी ना विवाह क्यों नहीं किया, ये सब असफल ही रहते हैं। अब बस बात यही होता है, वो कहते हैं कि भयो ब्याह मोर करेबो का, ठीक है, कि अब तो हो गई है शादी, अब मेरा करोगे क्या, अब तो मैं आ गया हूँ या आ गई हूँ, तुम्हारे घर बैठ गई हूँ, अब क्या कर लोगे, तो वो हो जाता है। नहीं तो जिस आधारशिला पर विवाह की संस्था खड़ी हुई है वो आधारशिला ही बालुई है, खोखली है, मजबूत नहीं है।
खैर ये मुझे लगता है सर कि ये बहुत सब्जेक्टिव विषय है, हर किसी के अपने मत और हर किसी के अपने एक्सपीरियंसेस हैं।
नहीं, एकदम सब्जेक्टिव नहीं है, ये एक नियम की बात है। मन अलग अलग नहीं होता, मन एक ही चीज़ होता है। ये ऐसी चीज़ नहीं है किसी के लिए अच्छा हो जाएगा किसी के लिए बुरा हो जाएगा, एक काम किसी को अच्छा है किसी को बुरा।
अच्छा।
आप कहें कि जहर सब्जेक्टिव होता है तो नहीं, ऐसा नहीं है, वो सबके लिए होता है।
हम्म। बट उसी जहर से तो इलाज भी करते हैं ना, उसी जहर से हम इलाज भी करते हैं।
बेहोशी, उस जहर से इलाज तब होगा जब इलाज करने वाला होश में हो, ठीक है।
जी, बिल्कुल।
उसके लिए कोई चाहिए ना जो इतना होश रखे कि जहर को भी इलाज की तरह इस्तेमाल कर सके।
हम्म। हम्म।
जब संबंध बन ही इस तरह से रहे हों कि वहाँ सभी बेहोश हैं, तो वहाँ इलाज करने वाला कौन डॉक्टर बैठा है?
हम्म। <laughs> हम्म। हम्म।
तो देखिए, आप मी टाइम बोल रही थी ना कि अपने साथ होना, अब ये आपको उसमें देखना पड़ेगा कि हम दोनों बात कर रहे हैं,
हम्म।
मैं कुछ कहता हूँ आपकी प्रतिक्रिया आती है, या आप कुछ कहती हैं मेरा उत्तर आता है। वो उत्तर तत्काल कहाँ से आ गया, क्या हम जानते हैं, क्या हमें पता है?
नहीं।
मैंने कोई बात बोली वो अच्छी लग गई, क्यों अच्छी लग गई? मैंने कोई बात बोली तत्काल भीतर से विरोध उठ गया, क्यों उठ गया?
<laughs>
कौन है भीतर जिसने मजबूर करा विरोध करने को? क्या बात हुई, कहाँ पर चोट पड़ी? ये चीज़ होती है अपने आप को जानना। ऐसे अकेले कमरे में बंद करके कोई अपने आप को नहीं जान सकता।
हम्म।
जो जीवन का बहाव है उसमें जो क्रिया प्रतिक्रिया का खेल है, उसी को देख करके साफ साफ पैनी निगाह से उसका ऑब्जर्वेशन, अवलोकन करके पता चलता है कि मैं कौन हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तब मी का वास्तविक अर्थ पता चलता है।
तो हमारे दर्शकों को आप क्या कहना चाहेंगे कि जी अलोन टाइम मत लो?
तो मैं तो कहता ही रहता हूँ <laughs> मैं कहता ही रहता हूँ उनको, 10 साल से कह रहा हूँ, खूब कह दिया है। अलोन आपने शब्द कहा तो अलोननेस और लोनलीनेस में एक बहुत गहरा अंतर होता है, इस पर खूब बात करी है। आत्मा बहुत पवित्र शब्द है, मैं से ऊंची कोई बात नहीं। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि ऐसा ना होने दीजिए कि जो आप हैं नहीं, कोई नकली सी चीज़, जैसे कोई किरदार निभा रहे हों, बेहोशी में कोई ख्याल पकड़ लिया हो, आधी नींद में थे तभी कोई जंजीरों में बांध गया हो, ऐसी अवस्था को अपनी अवस्था मत मान लीजिए।
हम्म।
मैं का प्रयोग बहुत सोच समझ के करिए। मेरा, मम, ये भी बहुत बहुत पवित्र शब्द होना चाहिए।
हम्म।
मैं कौन हूँ, मेरा क्या है, ये साफ साफ पता हो। जब नहीं पता होता मैं कौन हूँ, मेरा क्या है, छोटी सी ज़िंदगी है, जैसे मुट्ठी से रेत फिसलती हो ऐसे फिसल जाती है।
हम्म।
और ये बड़े दुख की, बड़ी त्रासदी की बात होती है कि हमने अपनी पूरी ज़िंदगी बिता दी बिना ये जाने कि हम कौन हैं। तो ज़िंदगी किसके लिए बिता दी और किसकी बिता दी।
पर ये चेतना कैसे आएगी सर कि हमें जानना है कि हम कौन हैं? लाइफ तो चल रही है ना।
दुख साधन है, दुख साधन है। ईमानदारी से स्वीकार करना पड़ेगा कि दुख है।
हम्म।
जब दिखता है दुख है, मान लेते हो, एक्नॉलेज करते हो, अभिस्वीकृति, तो फिर खोजने निकलते हो कि कहाँ से है, कैसे हट सकता है। हमें कुछ जो पता नहीं लगता ना जीवन के बारे में और अपने बारे में, उसका कारण ये है कि हम अपने प्रति बेईमान हैं।
हम्म।
हम मानते ही नहीं कि हमारी हालत बहुत ख़राब है। हम कह देते हैं अगर मैंने मान लिया मेरी हालत ख़राब है तो मुझे स्वीकार करना पड़ेगा कि मैं आज तक मूर्ख था या आज तक बेहोश था। तो अहंकार को बड़ी चोट लगती है मानने में कि हालत बहुत ख़राब है। तो व्यक्ति अपने आप को झांसा दिए रहता है। हम अपने आप को ही बुद्धू बनाए रहते हैं।
हम्म।
हम स्वयं को बोलते हैं मेरा तो ठीक ही चल रहा है, मेरा हाल तो ठीक ही है। ये मत करिए। दुख आपका मित्र है, उसको अगर आप स्वीकार कर लोगे तो वो हट जाएगा। उसकी मित्रता इसी में है कि वो आपको स्वयं से मुक्ति दे देता है। दुख ही आपको दुख से मुक्ति दे सकता है, लेकिन उसके लिए पहले आपको मानना पड़ेगा कि आप दुख में हो, चीज़ें ठीक नहीं हैं, एक बेचैनी सी रहती है, भीतर एक तड़प है जिसको हम दिनचर्या के आम कामों में छुपाए हुए रहते हैं।
हम्म।
अपनी ही कराह को थोड़ा सा संवेदनशील होकर के सुनना पड़ेगा। और जब आप अपने दुख के प्रति थोड़े संवेदनशील और करुण हो जाते हो तो दुख से मुक्ति के रास्ते खुल जाते हैं।
तो फिर मोटिवेशन का कॉन्सेप्ट कहाँ आता है? माइंड को कंडीशनिंग अक्सर हम इस I know कि आप बहुत अगेंस्ट हैं मोटिवेशन के, खरी खोटी सुनाते हैं आप कि मोटिवेशन जैसी कोई चीज़ नहीं होती, बट हम माइंड को कंडीशनिंग तो वैसे ही करते हैं कि जी मोटिवेटेड रहो, अदरवाइज तो फिर आप डिप्रेशन में चले जाओगे।
जितना मोटिवेशन फैला हुआ है दुनिया में, जितना 10, 20, 40 साल पहले नहीं था, ठीक है ना, और जितना डिप्रेशन आज फैला हुआ है दुनिया में, इतना भी 10, 20, 40 साल पहले नहीं था।
बहुत नहीं था
तो ये दोनों एक दूसरे को काट रहे हैं या एक साथ चल रहे हैं, या दोनों एक ही चीज़ के नाम है?
साथ चलना है।
कहीं ऐसा तो नहीं कि मोटिवेशन ही डिप्रेशन बढ़ाता हो।
ये मेरे लिए थोड़ा सा नया कॉन्सेप्ट है।
भाई डिप्रेशन क्या है? एक तो डिप्रेशन वो है जो शारीरिक कारणों से होता है, वो अलग है, उसकी हम नहीं बात कर रहे, ठीक है, कि ब्रेन में, हाँ, कि ब्रेन में ही कोई ऐसी चीज़ हो गई है कि व्यक्ति <clears throat>
उसकी बात नहीं कर रहे हैं। केमिकल लोचा।
मस्तिष्क के कारणों से, शारीरिक कारण से ही अवसाद में चला गया, वो एक अलग बात है।
हम्म। अलग बात।
लेकिन 99% जो डिप्रेशन होता है वो शारीरिक कारण से नहीं होता, वो मानसिक है।
हम्म।
हम उसे कहते भी हैं ना मानसिक रोग, मानसिक रोग है।
मानसिक रोग है। हम्म।
तो वो क्या है? आपको चाह रहे हो जो आपको मिला नहीं, तो आप गहरी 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 निराशा में चले जाते हो, और जब वो गहरी और स्थायी हो जाती है तो आप कह देते हो आप डिप्रेस्ड हो।
हम्म। हम्म।
आप जो चाह रहे हो वो आपको कैसे पता कि आपके लिए सही चीज़ है? आपको आपकी उस चाहत की ओर लगातार ढकेलते रहना, यही तो मोटिवेशन का काम है। तो जो चीज़ आज मोटिवेशन है वही चीज़ कल आपका डिप्रेशन है। <laughs> तो जिन्होंने जाना है दुनिया को, जीवन को, उन्होंने कहा है देखो पहले साफ साफ समझो कि तुम्हारे लिए क्या करना उचित है।
हम्म। हम्म।
कामना, डिजायर रखनी भी है तो पहले समझो कि कौन सी डिजायर तुम्हारे लिए ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक बार ये समझ गए कि क्या ठीक है तुम्हारे लिए, फिर उस समझ से ही बहुत सारी प्रेरणा और ऊर्जा उठेगी, और तुम उस लक्ष्य की ओर अपने आप आगे बढ़ जाओगे।
हम्म।
तो दो बातें, पहला समझो कि क्या पाना है।
हम्म।
ये नहीं कहा जा रहा है कि सारी डिजायर्स खराब हैं, पर कौन सी डिजायर ठीक है तुम्हारे लिए, इस बात को समझो। और जब समझ जाओगे तो वो समझ ही तुम्हारा इंजन बन जाएगी, वो समझ ही तुमको एम्पावर कर देगी, सशक्त कर देगी अपने लक्ष्य की ओर बढ़ने के लिए।
वाह।
लक्ष्य ही ऐसा होगा कि लक्ष्य के प्रेम में आगे बढ़ते चले जाओगे।
हम्म।
ये है वास्तविक मोटिवेशन।
वाह।
ये आपको मिलता है वेदांत में और गीता में।
हम्म।
और जो आज का मोटिवेशन है वो ये पूछता ही नहीं कि क्या पाना है, वो कहता है जो भी पाना है तू लग जा और तू पा के रह।
हम्म। हम्म।
क्या पाना है इसकी कोई बात ही नहीं, इरादे क्या हैं इसकी कोई बात ही नहीं, किस चीज को अपना टारगेट बना लिया इस पर कोई चर्चा ही नहीं।
राइट। हम्म। हम्म।
वो कह रहे हैं देखो जो भी तुम्हें पाना है, तुम ये यकीन करो कि तुम्हें हजारों सफलताएं मिल रही हैं फिर भी तुम पा सकते हो, और अगर वो चीज़ पाने लायक ही ना हो तो, और आप पाओगे ज़्यादातर जो मोटिवेशन का कारोबार है वो चल ही रहा है बस उन्हीं दो चीज़ों को पाने के लिए जिनकी एकदम शुरू में ही आपने मुझसे बात करवा ली, वही कंचन कामिनी।
हम्म। हम्म। <laughs> कंचन काम।
ज़्यादातर जो मोटिवेशन है वो यही तो है कि हाँ तू पैसा कमा सकता है, तू पीछे मत हट, तू पैसा कमा सकता है, तू ये कर सकता है, तू वो कर सकता है।
हम्म। हम्म।
अंधी अंधी कामनाएं, एक व्यक्ति को ऐसी दिशा में भेजना, ऐसी दिशा में उसको जाने के लिए प्रेरित करना, या कह दीजिए कि पंप मारना, जिधर जाकर के उसे कुछ मिलना ही नहीं है फिर भी आप उसको उधर भेज रहे हो, नतीजा क्या होगा?
हम्म। हम्म।
वो थोड़ी देर के लिए उधर को चलता है और फिर वो पाता है मैं फिर भाव शून्य या ऊर्जा शून्य हो गया हूँ। वो ऐसी बात होती है कि एक कार है, उसको आप पीछे से धक्का लगा रहे हो बार बार, ये मोटिवेशन है, ये साधारण मोटिवेशन है।
हम्म। हम्म।
इसलिए जैसा आपने कहा कि मैं उसे खरी खोटी सुनाता हूँ कि कार है भाई, कार के पास अपना इंजन है और उस इंजन को हम इग्निशन दे सकते हैं।
<laughs> हम्म। बिल्कुल।
इंजन को जो इग्निशन दिया जाता है उसको बोलते हैं रियलाइजेशन, और गाड़ी को जो पीछे से धक्का मारा जाता है उसको बोलते हैं मोटिवेशन।
<laughs>
तो ये जो पीछे से धक्के वाला कार्यक्रम है ये ज़िंदगी की बड़ी खराबी है और यही फिर डिप्रेशन बनता है।
हम्म।
और लोगों को ये बात समझ में नहीं आती क्योंकि इसमें तात्कालिक इंस्टेंट सुख मिल जाता है। आप यहाँ आए हैं, मान लीजिए आपकी कोई कामना है और बिल्कुल फिजूल कामना हो सकती है, एकदम भद्दी ऐसी कामना जिसको आपने कभी ठीक से समझा ही नहीं, या वो कामना आपने इसलिए पकड़ ली क्योंकि सब वही कर रहे हैं, भाई सब लोग फलानी नौकरी की तरफ जा रहे हैं तो मुझे भी जाना है उस नौकरी की तरफ।
बिल्कुल। हम्म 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 हम्म। समाज ने भर दिया दिमाग में।
समाज ने वो चीज़ भर दी है दिमाग में, या जो भीतरी ग्रीड है, लालच, लोभ, इन सब ने चीज़ भर दी, कोई भी चीज़ है।
हम्म
अब वो सब आप डिज़ायर्स लेके बैठ गई हैं और आप थोड़ा सा जिसको हम कहते हैं कि डाउन फील कर रही हैं क्योंकि जो आप चाह रही हो आपको मिल तो रहा नहीं है।
हम्म
और मैं आपको जैसे थोड़ी देर बोला पंप, कि मैं आपके भीतर एक तरह का उबाल ले आ दूं कि नहीं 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 नहीं, अरे तुमने हिम्मत कैसे छोड़ दी, तुमने प्रयत्न कैसे तोड़ दिया, तुम अभी कर सकती हो, तो आपको इंस्टेंट सुख मिल जाता है।
हम्म हम्म
इसलिए जो मोटिवेशन का पूरा उद्योग है ये चल रहा है। थोड़ी देर के लिए ये आपको बिल्कुल ऊर्जा से भर देता है और आपको लगता है कि मैं कितना ताकतवर हूँ, मैं जो चाहूँ मुझे सब मिल सकता है। तो थोड़े ऐसी देर का सुख, उसके बाद बड़े लंबे समय की निराशा और अंततः हो सकता है डिप्रेशन भी।
हम्म।
ये है motivation।
Sir, correct me if I am wrong, Gita में जब अर्जुन बहुत निराश हो गए थे, सारे उन्होंने अपने अस्त्र त्याग दिए थे, बैठ गए थे, श्री कृष्ण से कहा था कि जी नहीं, मैं नहीं कर सकता, हो गया। मतलब ये बहुत सिंपल शब्दों में बता रही हूँ, बहुत बड़ी चीज़ थी ये, बहुत बड़ा इस पर अध्याय है।
ठीक ठीक ठीक, हाँ
तो कृष्ण भगवान ने भी तो उनको मोटिवेशन दिया था।
हाँ जी, कहाँ दिया था? एक बार बताइएगा जहाँ पे कृष्ण अर्जुन से कह रहे हो कि तू ज़रूर जीतेगा और जीतने के बाद देख तुझे कितना सारा सोना मिलेगा, सिंहासन मिलेगा, इतना बड़ा राजा कहलाएगा। एक बार भी।
नहीं, ये मोटिवेशन नहीं है, खैर ये तो आप लालच दिला रहे हैं सामने वाले को,
हाँ, सारा जो मोटिवेशन होता है वो लालच ही तो होता है
बट कहीं मोटिवेशन ये भी तो हो सकता है कि हम्म हम्म हम्म।
ना। गीता में ज्ञान दिया है, मोटिवेशन नहीं। गीता में रियलाइजेशन है, ज्ञान है, रियलाइजेशन।
रियलाइजेशन। हम्म
अर्जुन को समझा रहे हैं अहम क्या है, आत्मा क्या है, पुरुष क्या है, प्रकृति क्या है।
हम्म बिल्कुल।
ये चीज़ें मोटिवेशन में आती हैं। गीता
एक तरह से एक निराश व्यक्ति को अगर आप ज्ञान देंगे, उसको उसके इनर सेल्फ का रियलाइजेशन कराएंगे, तो वो भी एक तरह से मोटिवेशन है, नहीं?
ना। हाँ, तो वो फिर कह दीजिए आप, तो मैं कहता हूं कि गीता से ऊंची कोई किताब नहीं है मोटिवेशन की, ठीक है।
हम्म
तो वो फिर असली मोटिवेशन है। तो realisation is the real motivation.
हम्म। Yes.
लेकिन जिस मोटिवेशन की आप बात कर रहे हो, जो अभी चल रहा है बाजारू मोटिवेशन, वो क्या है?
हम्म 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 हम्म।
वो तो यही है कि कामना सामने रख दी है, मोटिव सामने रख दिया है।
मोटिव सामने।
अर्जुन के तो जो बने बनाए मोटिव्स हैं, कृष्ण उनको हटा देते हैं।
हम्म हम्म
कृष्ण कहते हैं सारे मोटिव्स को हटाओ, और बस वो करो जो धर्म है, और ये सोचो ही नहीं कि अंजाम क्या मिलेगा, कर्मफल की चिंता करो ही मत, सारे मोटिव्स हटाओ।
हम्म। सिर्फ कर्म।
अब देखिए ना कितना अंतर है साधारण मोटिवेटर में, वो कहता है ऐसा करोगे तो तुम्हें बहुत कुछ मिल जाएगा, और कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं निष्काम हो जाओ, तुम वो करो जो सही है, उससे तुम्हें कुछ मिलेगा कि नहीं मिलेगा कोई फर्क नहीं पड़ता, मर भी जाओ तो भी वो करो जो सही है, एकदम 100 बार तुम्हें हार मिले तो भी तुम वो करो जो सही है।
निष्काम हो जाओ।
और तुम्हारे भीतर जो पुरानी सब धारणाएं वगैरह बनी हुई हैं उनको सबको छोड़ दो, और मामेकम शरणम व्रज, जो मैं कह रहा हूं वो करो, मेरी शरण में आओ, बस इतना तुम्हें करना है। ये रियलाइजेशन है। तो गीता को आप फिर पढ़ते हो ज्ञान के लिए, वो ज्ञान आपको ऊर्जा दे देता है, वो ज्ञान आपको सही दिशा में प्रेरित कर देता है।
ज्ञान के लिए।
ये हुआ असली मोटिवेशन। इसी को मैं कह रहा हूं रियलाइजेशन,
वो ज़रूरी है।
वही असली है, उसके अलावा बाकी सब घातक है, जहरीला है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर इस बेहतरीन चर्चा का भाग बनने के लिए। तो जैसा कि आपने बताया सर कि मोटिवेशन क्या है और रियलाइजेशन क्या है, अलोन होना क्या है, मी टाइम क्या है, तो मुझे लगता है दर्शकों को काफ़ी सारे सवालों के जवाब मिल गए होंगे। आप जुड़े रहिए Speaking Tree के साथ। अगले एपिसोड में एक खास मेहमान के साथ हम फिर हाजिर होंगे। नमस्कार।